अगनीवीर बन गया लूटे रहा चुट्टी पर घर आया फिर बनाई ये गैंग और गन पॉइंट पर सुरू कर दी डकैती आखिर कौन है ये अगनीवीर और क्यों बन गया लूटे रहा हम आपको सब बताएंगे लेकिन उससे पहले नमस्ते मैं पलवी हूँ और आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं अगनीपत योजना जिसको लेकर विवाद थमने का नाम ही नहीं ले रहा अगनीपत योजना में बन रहे हैं अगनीवीरों को लेकर सरकार की अपनी तर्क है विपक्षिश को लेकर लगतार सवाल खड़ा कर रहा है वो इस योजना की बुराई गिनारा है कमिया बता रहा है कि जो अग्नी वीर बन रहे हैं उन्हें चाट साल की ट्रेणिंग मिल रही है। कि ट्रेणिंगी है उनके पास यहीं बहुत खतरनाक साबित होंगे। सेम यही बात राहुल गांदी ने संसत भवन में कही थी और आज वो सच होता नजर आ रहा है जब एक अगनी वीर दो महीने के छुट्टी लेकर घर लोटता है और फिर वो वापस जूटी जुटी ज्वाइन ही नहीं करता उसके बाद वो एक गैंग बनाता है और चोड़ी ड नरेंद्रमोदी जी कहते हैं कि जो भी युवा इस जंडे की रक्षा करना चाहता है कि उसे हम छे महीने की ट्रेनिंग देंगे और चार साल बाद उसे लात मार के भगा देंगे क्या है पूरा मामला पंजाब के महौली का रहने वाला एक सक्स इशू सेना में अगनिवीर के रूप में नवंबर 2022 में भरती होता है और अभी बंगाल में ड्यूटी पर तैनाद भी था दो महीने के लिए चुटी लेकर घर आता है चुटी समाप्त होने के बाद उसे ड्यूटी जॉइन करनी थी लेकिन वो जाता ही नहीं है अपने भाई के साथ प्रदीप सिंग और अपने दोस के साथ मिलकर एक गैंग बना लेता है गैंग बनाने के बाद गन पॉइंट पर लूट पाट और चिनैती का काम सुरू कर देता है तो अब कहानी तसली से पंजाब के महौली में एक अगनी वीर जवान है लूट पाट के आरोप में गिरफतार हुआ है दो महीने की छुटी लेकर ये अपने घर आया हुआ था लेकिन पुलिस ने उसके दो सातियों के साथ उसे कार लूटने के आरोप में पकल लिया है उनका ये कहना है कि ये लोग जो है वो यूपी से हतियार खरीद कर महौली में लूट पाट को अंजाम दे रहे थे लूट पाट जैस एक महौली पुलिस ने 24 जुलाई को चपड़ चीरी के पास एक कार छिनोहतों को गिरफतार किया कुल तीन लोगों को गिरफतार किया गया पता चलने पर पता ये चला कि एक आरोपी उसमें से जिसका नाम यश्मीद सिंग है उर्फ ईशू वो भारती सेना में अगनिवीर जवान है वो साल 2022 में सेना में भड़ती हुआ था और अब वो गिरो बना चुका है अपने भाई और अपने दोस के साथ भाई और दोस के साथ जो उतने गिरो बनाई है उस गिरो का काम ही यह है कि वो लगतार इस तरीके की घटनाओं को अंजाम देते हैं भाई परम के की घटना को अंजाम देते हैं आरोप है कि 22 जुलाई को इन तीनों लोगों ने मिलकर यात्री बनकर एक टैग एक कैप डाइवर को लूट लिया यह तीनों जिनकी उम्र 18-22 साल के बीच की है यह तीनों जो है वो एक साथ एक जगह रहते हैं इनकी पढ़ाई लिखाई के बारे में बात की जाए तो 12 तक इनों ने पढ़ाई की है रिपोर्ट में आगे बताया गया है कि पुलिस ने आरोपियों के पास से चोरी की गई कैप को बरामत भिकल लिया है और इन आरोपियों के पास एक फरजी नेम प्लेट भी मिला है जो उस गाड़ी पर लगा कर यह एक मोटर साइकल, एक स्कूटी, दो फोन और एक देशी पिश्टल के साथ तीन जिंदा कार्टूस बरामत की है जाच में यह भी पता चला है जाच में जो खुल कर सामने आया है वो हैरान करने वाली बात इसलिए है क्योंकि जाच में बताया गया है कि इशू 2022 में जब सेना में भड़ती हुए थे अभी वो पंजाब में पोश्टेट थे माई में वो चुट्टी लेकर वापस आते हैं उसके बाद कम वेतन होने के कारण वो वापस नहीं लोडते हैं ऐसा अधिकारी ने बताया है कि इशू अपने परिवार से दूर रहा करते थे और 20,000 रुपए क मामली वेतन होने के कारण उने अपने भवश की चिंता थी, वो काफी चिंती थे इसलिए उन्होंने से ना में वापस जाना ठीक नहीं समझा, ऐसा लगता है कि उन्होंने अपरात करने का मन बना लिया था इसी वज़े से वो हतियार खरीदने के लिए उत्तर प्रदेश के कानपूर उतर जाते हैं जब वो चुट्टी लेकर घर आते हैं तो घर पहुँशने से पहले वो कानपूर में उतर कर पहले असलाहा करिदते हैं और फिर इसका इस्तमाल अपने गैंग के साथ चोरी करने में क अब अधिकारी यह बता रहे हैं कि इशु जो है वो एक कुशल शूटर है और जो कैप ड्राइवर है उसने अपनी गाड़ी से उनको धक्का दे दिया था इसके बाद वो पैदल जो है वो ड्राइवर का पीछा करने की कोशिश करते हैं इस दौरान जो इशु है वो कैप ड्र से पहले एक फोन चुराता है उस प 여자 fragile करके टैक्सी सर्विस से एक उसके बाद उस फोन को फाको देता है गारी को चुराने के बाद ने पी जो है वो सबसे पहले फोन को प्रषक देते हैं उसके बाद जो कार होती यह कार इसको एक सूंसान सडक कर देते इसके बाद आरोपी जो है वो अपने घर वापस लोड जाते हैं और दुबारा जब वो वापस उसकार के पास पहुंसते हैं तब पुलिस उनको ट्रैक कर लेती है और पकड़ लेती है ऐसे पकड़ा गया अगनिवीर चोरी करते वक्त तो जैसा कि आपको पता है कि जो अपरा नहीं पूरी सूचना जो है वो दे दी है क्योंकि आप सभी को पता है कि जब कोई जवान होता है उससे कोई कोई गलती हो जाती है कोई लॉट तूट जाता है तो ऐसे में कोई भी कारवाई करने से पहले पुलिस जो है वो सेना को उसकी सूचना देती है क्योंकि वो जो ना तरच कर दिया गया है 307 308 125 और 161 यह तमाम मामलों में जो है फाइर दर्श कर दिया गया है बाकि अगनिवीर योजना में जो योद्धा तयार हो रहे हैं वह जब तक तो सेना में हैं तब तक तो उनके पास एक थोड़ी मांदे है 20,000 रुपए तक की वेतन उनके पास है लेक लेकर लगतार विपक जो है वो सवाल खड़ा करते रहता है जो समाजिक तब्गे में जो थोड़ा पढ़ा लिखा समाज है वो भी विरोध करता है क्योंकि एक जो जवान जो ट्रेनिंग करके वापस आ रहा है उसके पास तमाम चीजों की जानकारी है ऐसे में अगर वह वा करी कर सकता है तो एक जवान जो आर्मी से रिटायर है वो जब चपरासी बनेगा तो बिलकुल अच्छा नहीं लगेगा पहली बात और दूसरी बात की एक सेना जिसके पास तमाम तरीके की सुविधाएं है पेंशन है उसके परिवार को एक तरीके की राहत दी जाती है पें जो देश के जवान है उनका क्योंकि जब आपको परिवार की आपकी परिवार की सुरक्षा नहीं मिलती है तो आपको गोली खातेवक दर भी लगता है कि अगर हम मर जाएंगे हमारा पैर हाथ और यह सारी चीज़ें टूट जाएंगी तो उसको कौन समालेगा क्योंकि उस सही लगती है या गलत लगती है यह भी हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताईएगा नमस्ते मैं परलवी हूँ आप भारत एक नहीं सोच देख रहे हैं